Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So बच्चों, आज की जो हमारा टॉपिक है एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव, हमने लास्ट क्लास में पूरा फिनिश कर दिया है। एंड uh, अब बच्चों हम लोग पढ़ रहे हैं अपना अगला टॉपिक जिसका नाम है बेटा इंटीग्रेशन। ओके, आपने कैलकुलस स्टार्ट की है। कैलकुलस में सबसे पहले मैंने पढ़ा है आपको लिमिट्स, कंटिन्यूटी, फिर डिफरेंशिएबिलिटी, फिर डिफरेंशिएशन बताया, एंड अब हम बता रहे हैं इंटीग्रेशन। तो इंटीग्रेशन का नाम सुन के सबसे पहले बच्चों आपके मन में ये जानने की इच्छा होती है कि व्हाट इज इंटीग्रेशन, कि इंटीग्रेशन है क्या, इसको हम कैसे यूज़ करते हैं और क्यों यूज करते हैं, है ना। तो ये सारी चीज़ें आप जानना चाहते हैं, तो समझिए इस चीज़ को। देखिए, आपके पास अभी आपने फंक्शन था डी बाई डी एक्स और एक्स स्क्वायर। यदि आपके पास एक्स स्क्वायर था तो एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएट करके आपने निकाला कितना, टू एक्स। ये जो एक्स स्क्वायर था ये एक फंक्शन था और ये जो टू एक्स निकला ये कहला गया डिफरेंशियल कोफिशिएंट, जिसको आप डिफरेंशिएशन भी कहते हैं। अब अगर आप वापस अपने ओरिजिनल फंक्शन की ओर जाना चाहते हैं, जब आप यहाँ से यहाँ गए थे तो आपने क्या यूज किया था, डिफरेंशिएशन। जब आप वापस अपने मेन फंक्शन की ओर जाना चाहते हैं तो इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे, this process is called integration. Okay, इसे हम इंटीग्रेशन बोलते हैं। और ये जो टर्म आपके पास में आता है, ठीक है ना, जैसे एक्स स्क्वायर आपके पास में है, तो what is x square, it is called anti derivative, मतलब डेरिवेटिव का उल्टा, this is called anti derivative, ठीक है ना। तो आपने क्या दो सीन देखे हैं, एक आपके पास एक्स स्क्वायर था तो एक्स स्क्वायर से आप मूव होकर के टू एक्स गए हैं, so this is called differentiation, और टू एक्स से वापस आप एक्स स्क्वायर आ गए हैं, so this process is called integration. Okay, and this is called, ये जो है अपना जो आंसर आया है, this is called integral. Integral जो आपका आंसर बनता है बेटा वो होगा आपका इंटीग्रल होगा। बोलो क्लियर बेटा, समझ में आ गया बच्चों? सो एंटी डेरिवेटिव इंटीग्रल एक ही चीज है, एक ही चीज है। क्लियर?
And the reverse process of differentiation is called integration. Clear है? नाउ आप देखिए, इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है कि अगर आपके पास में कोई फंक्शन है, suppose you have a function y is equals to f x. Generally जिस फंक्शन में कोई डेरिवेटिव टर्म ना हो उस फंक्शन को आप एक्चुअली सॉल्यूशन कहते हैं। अलजेब्रा की भाषा में उसे सॉल्यूशन कहा जाता है। ये चीज़ आपको आगे काम में आएगी जब मैं आपको डिफरेंशियल क्वेश्चन पढ़ाऊंगा, तब आपको मैं बार-बार बोलूंगा कि इसका सोल्यूशन निकालो, तो that time आपको y की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो ये आपके पास में एफ एक्स है। अगर आप इसको डिफरेंशिएट कर देते हैं d y by d x capital F x को, तो d y by d x of capital F x का डिफरेंशिएशन क्या बन जाएगा? सपोज मान लीजिए स्मॉल एफ एक्स, क्या बन गया? Small f x. अब इस प्रोसेस को आप समझिए, आपके पास क्या था? आपके पास था कैपिटल एफ एक्स। आपने क्या कर दिया? आपने इसका डिफरेंशिएशन कर दिया, मतलब आपने क्या लगाया है उसके ऊपर? डी बाई डी एक्स लगाया, और आपको क्या मिल गया? आपको मिल गया स्मॉल एफ एक्स। इसका उल्टा, अगर आपके पास में स्मॉल एफ एक्स है और स्मॉल एफ एक्स का आपने क्या कर दिया? इंटीग्रेशन। इंटीग्रेशन का साइन क्या होता है? ये एक ऐसा सिंबल लगता है और साथ में एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो एक टर्म लगता है जो बताता है कि एक्स के रिस्पेक्ट में है, integration with respect to x. और इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? इंटीग्रेशन। बोलिए, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो आपके पास वापस आपका फंक्शन आ चुका है। क्लियर कि not clear? Yes, ये dx रखा हुआ है, ये बताता है कि आप with respect to x integrate कर रहे हैं। अगर ये dy होगा विद रिस्पेक्ट टू y, अगर ये dt होगा with respect to t। Clear कि not clear? Solution इसे कहा था, ये जो मेन फंक्शन है, this is y is equals to f x. Clear है? क्योंकि इसमें कोई भी डिफरेंशिएशन नहीं हुआ है, ये एकदम प्योर है। सो ये जो एल्जेब्रिक रिलेशन सबसे सिंपल वाला होता है, इसे बोलते हैं सॉल्यूशन। क्या बोलते हैं इसे? सॉल्यूशन। हम्म, वो आगे यूज होगा, अभी तो हमको नहीं यूज करना है। अब आइए देखते हैं type of integration. Type of integration. देखिए, हमको जो टाइप पढ़ने हैं बेटा, दो टाइप के इंटीग्रेशन हम परफॉर्म करेंगे। सबसे पहला जो हम इंटीग्रेशन सीखेंगे बेटा, उसका नाम है इंडेफिनिट इंटीग्रेशन। इंडेफिनाइट इंटीग्रेशन।
और जो दूसरा डिफरेंशिएशन है बेटा, उसका नाम है डेफिनाइट इंटीग्रेशन। एक है इंडेफिनिट और एक है डेफिनेट। अब इनडेफिनिट इंटीग्रेशन का मतलब क्या होता है ये समझिए आप। इनडेफिनिट इंटीग्रेशन का मतलब ये होता है एक ऐसा इंटीग्रेशन जिसमें लिमिट ना हो, जिसमें लिमिट ना हो। जैसे स्मॉल एफ एक्स है, स्मॉल एफ एक्स का आप capital sorry d x with respect to x आप इंटीग्रेशन कर रहे हैं तो आपके पास में क्या आ जाएगा, एफ एक्स आएगा और प्लस एक कांस्टेंट सी आएगा। इस कांस्टेंट सी को हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, आर्बिट्ररी कांस्टेंट। सी जो कहलाता है वो कहलाता है arbitrary constant. But in case अगर आप स्मॉल एफ एक्स का विद इन लिमिट ए से लेके बी इंटीग्रेशन करेंगे तो आपके पास क्या आंसर आएगा, आंसर वही आएगा, एफ एक्स ही आएगा, बट विद लिमिट आएगा ए से लेके बी, और कोई कांस्टेंट कुछ भी नहीं आएगा। और फाइनली आप इसको सॉल्व कर लेंगे, अपर लिमिट रख देंगे एक्स की जगह माइनस लोअर लिमिट। तो इसमें आर्बिट्ररी कांस्टेंट आता है इनडेफिनिट इंटीग्रेशन में जिसमें लिमिट नहीं होती है, और इसमें आर्बिट्ररी कांस्टेंट नहीं आता है। समझ में आया बेटा? बेटा इसमें आर्बिट्ररी कांस्टेंट आएगा इनडेफिनिट इंटीग्रेशन में और डेफिनेट इंटीग्रेशन में आर्बिट्ररी कांस्टेंट नहीं आएगा। क्लियर? ये तो आपको दिखेगा, एक में जिसमें लिमिट रहेगी तो वो डेफिनेट है और जिसमें लिमिट नहीं रहेगी वो इनडेफिनेट है। समझ में आया? आपको लिमिट दिखाई देगी वो डेफिनेट है, जिसमें लिमिट नहीं दिखाई देगी वो इनडेफिनेट है। क्लियर?
Yes sir.
Okay. अब सवाल उठता है कि इनडेफिनेट इंटीग्रेशन में हम सी क्यों लगाते हैं। आइए देखते हैं। मैं आपके सामने कुछ फंक्शन दे रहा हूं और उसका डिफरेंशिएशन आपसे निकलवा रहा हूं। आपके सामने कोई फंक्शन है d by d x of x square plus three, d by d x of x square plus four, d by d x of x square plus five. चलिए बेटा इसका डिफरेंशिएशन करिए, बोलिए कितना आएगा?
Sir first का two x,
x second का कितना,
two x and third का भी two x, two x.
third का कितना, to x, बिल्कुल सही। अब आप देखिए तीन अलग अलग फंक्शन हैं और उन तीनों का डिफरेंशिएशन एक ही आया है। बोलिए यस और नो?
Yes sir.
तो लॉजिकली अगर मैं इंटीग्रेट करूँगा तो टू एक्स का इंटीग्रेशन मुझे कैसे मिलेगा? बाई फॉर्मूला टू बाहर हो जाएगा, पता है बेटा?
Yes sir.
और इंटीग्रेशन में रूल लगता है x की पावर n plus one जो ऑलरेडी पावर है उस पर एक जोड़ दो और नीचे पावर में एक जोड़ दो। यस और नो?
Yes sir.
हम्म तो बेटा कितना आ गया? ये अपने पास आ गया two x square by two, two से टू कैंसिल, कितना आ गया बेटा x square.
X square by two.
Yes और नो?
Yes sir.
But बताइए आप मुझे कि क्या आपको इन कोफिशिएंट्स का पता चल रहा है कि नहीं चल रहा है? इन कांस्टेंट टर्म का नहीं चल रहा है, इसलिए यहाँ कुछ भी हो सकता है।
No sir.
उसके लिए हम लोग यहाँ पे क्या ऐड करते हैं? सी ऐड करते हैं। आया समझ में?
Yes sir.
हम्म
Sir इसमें कांस्टेंट को इंटीग्रेशन से बाहर कर देते हैं ना,
हाँ, कांस्टेंट को इंटीग्रेशन के बाहर कर देते हैं और हर क्वेश्चन में एक इंटीग्रेशन कांस्टेंट भी आपको जोड़ना है लास्ट में सी। क्लियर है बेटा?
जिसमें लिमिट नहीं दी गई।
इसमें लिमिट नहीं दी गई है एग्जैक्टली। तो ये कहलाता है हमारा indefinite integration.
Yes sir.
Okay,
Yes sir.
yes. अब आप कहेंगे कि सर इनडेफिनिट इंटीग्रेशन निकालते कैसे हैं? तो जैसे डिफरेंशिएशन में अलग अलग क्वेश्चन को देख के अलग अलग फॉर्मेट बनते थे, वैसे यहाँ भी अलग अलग क्वेश्चन के लिए अलग अलग फॉर्मेट सेट है। तो आइए पढ़ेंगे।
Sir यहाँ लॉग वा, लॉग वाले आएँगे क्वेश्चन?
सब कुछ सबका मिलेगा, सबका मिलेगा, जितने फंक्शन होते हैं सबका इंटीग्रेशन करना है। ठीक है।
Okay sir.
तो अब हम पढ़ते हैं मेथड ऑफ इंटीग्रेशन। तो देखिए इंटीग्रेशन को समझने के लिए हमें सबसे पहले इसके मेथड पढ़ने पड़ेंगे, मेथड ऑफ इंटीग्रेशन। तो बेटा देखिए इंटीग्रेशन करने के लिए हमने अलग-अलग फॉर्मेट बना रखे हैं, मतलब जैसा आपको क्वेश्चन दिखे उस हिसाब का फॉर्मेट आप लगाइए। तो सबसे पहला फॉर्मेट है फॉर्मेट नंबर वन। मतलब बेटा ये मेरे खुद के बनाए हुए मेथड है, ऐसा कुछ किताब में आपको नहीं मिलेगा कि ये फॉर्मेट वन होता है या मेथड ऑफ इंटीग्रेशन नाम की कोई चीज़ होती है, है ना।
Yes sir.
तो फॉर्मेट नंबर वन है यूजिंग डायरेक्ट फॉर्मूला। मतलब आप पहले ये देखिए कि आप क्या डायरेक्ट फॉर्मूला लगा पा रहे हैं कि नहीं लगा पा रहे हैं। जैसे डिफरेंशिएशन में आपका क्वेश्चन आ गया कि d by d x of five x square find करो, तो आप फार्मूला लगा के कर देते थे उसको। जैसे क्वेश्चन आ जाता है आपके पास में डिफरेंशिएशन में d by d x of x cube find करो, तो आंसर कितना आ जाएगा? Three x square.
Three x x y.
तो ऐसे यहाँ पे कुछ फॉर्मूले हैं, उनको डायरेक्ट यूज करके आप आंसर बना सकते हैं। कैसे? जैसे पहला क्वेश्चन, पहला फॉर्मूला है इंटीग्रेशन x की power n d x, answer क्या आएगा? X की power n plus one upon n plus one और प्लस सी। अगर मैं सी लगाना भूल भी जाता हूं तो आप हर क्वेश्चन में सी लगा लेंगे। बोलिए क्लियर कि not clear?
Yes sir.
अब आप कहेंगे सर ये फॉर्मूले बने कैसे हैं? तो ये फॉर्मूले बने हैं डिफरेंशिएशन से। जैसे आप जानते हैं कि d by d x of log base e पर x कितना होता है? One upon x.
One upon x.
तो वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन कितना होता है? लॉग ई बेस पर x plus सी। इसी को कहते हैं एल एन एक्स। क्लियर कि not clear?
Yes sir.
मतलब डिफरेंशिएशन के फॉर्मूले को उल्टे तरीके से लिख दिया गया है तो ये बन गया है। आपको कहीं कंफ्यूजन हो तो जरूर पूछिए। ई की पावर एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा? ई की पावर एक्स ही होगा, क्योंकि d by d x of e की पावर एक्स जो होता है वो ई की पावर एक्स से ही होता है। क्लियर कि not clear?
Yes sir.
हम्म अगला ए की पावर एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है? ए की power x upon log a. Note कर लें, ए की पावर एक्स का इंटीग्रेशन ए की power x upon log a. ठीक है बेटा।
Yes sir.
हम्म next, अब ये तो हो गए हमारे एल्जेब्रे वाले, सारे लगभग हो गए हैं एल्जेब्रा के। Then इसके बाद ट्रिग्नोमेट्रिक, हाँ नोट करिए।
Sir एक सेकंड, एक फॉर्मूला नोट करना है।
हम्म हम्म हम्म। कर लिए note?
Yes sir. Sir log base e को एल एन लिखते हैं।
हाँ, एल एन नेचुरल लॉग। हालांकि कहीं मिलेगा नहीं आपको, आपको हर जगह लॉग एक्स के रूप में ही लिखेगा, क्योंकि ई को दिखाया नहीं जाता। आपकी बुक में हर जगह लॉग एक्स ही दिखेगा, एल एन केवल केमिस्ट्री में मिलेगा।
और सर ई की जगह ई की जगह कुछ और हो तो?
ई की जगह कुछ और हो तो ये लगाइए ना, ए की पावर एक्स।
नहीं मतलब तो उसको एल एन नहीं लिख सकते ना?
हाँ तो नहीं, तो उसको लॉग ई में बदलेंगे पहले। क्या करेंगे? लॉग ई में बदलेंगे।
ठीक है, वो भी एक फॉर्मूला है। क्या है वो फॉर्मूला? देखिए, अगर लॉग ई के अलावा कोई बेस हो, लाइक एक बेस बी, तो इसका फॉर्मूला होता है log e base b upon log e base a. Clear कि नॉट क्लियर?
Yes sir.
हाँ, जैसे डिफरेंशिएशन में मान लीजिए कोई क्वेश्चन आ गया इस तरीके का कि डेरिवेट करो d by d x of log of two base पे एक्स, ये लो आ गया। अब आप जानते हो कि जो डिफरेंशिएशन का formula d by d x जो होता है वन अपॉन एक्स, वो किसके लिए होता है? ई बेस के लिए होता है कि नहीं होता, बोलो?
Yes sir.
तो हमको ई बेस करना है यहाँ पे, तो कैसे यूज होगा? ये हो जाएगा लॉग ई बेस पर एक्स, ये यूज हो जाएगा d by d x of, property लग जाएगी बेटा, तो क्या हो जाएगा लॉग ई बेस पर x divided by log e base पर टू। तो वन अपॉन, हाँ ये नॉर्मल फॉर्मूला है, हाँ ये मतलब लॉग की प्रॉपर्टी है, ये प्रॉपर्टी मैंने यूज कर दी बेटा।
ये नॉर्मल फॉर्मूला है ना सर?
देखो ऊपर का बटे नीचे का equal to change in base property, e base में नया बना दिया मैंने, तो ये तो नॉर्मल लॉग की प्रॉपर्टी है।
यस
तो ये हो जाएगा one by log e base पर two d by d x of, है ना, लॉग एक्स। अब लॉग ई एक्स को लॉग एक्स लिख सकते हो, तो ये हो जाएगा one upon log e base पर टू और लॉग एक्स का डिफ्रेंशिएशन वन बाई एक्स।
सर ये आपने कौन बाहर क्यों लिया है?
किसको वहाँ लिया है? वो कांस्टेंट नहीं है, कांस्टेंट है ना बेटा ये, वो कांस्टेंट हो गया इसलिए बाहर आ गया।
अच्छा, नीचे वाला टर्म constant. Yes sir, yes sir. Yes sir.
क्लियर?
Yes sir.
ओके,
Sir E की कोई वैल्यू नहीं होती ना?
होती है ना, e is a irrational number, ठीक है ना, 2.74 समथिंग चलती जाती है और इरेशनल है इसलिए कभी रुकेगा नहीं, चलता ही जाएगा।
Yes sir.
ओके, तो e is a irrational number.
Yes sir.
Clear?
Yes sir.
So ये हो गया बेटा प्रॉपर्टी ऑफ लॉगरिथम। ये लॉग की प्रॉपर्टी मैंने आपको बता दी। अब इसके आगे चलते हैं लॉग के बाद। हाँ, तो हमारे पास फॉर्मूला है अब d by d x of, आप जानते हैं d by d x of sine x क्या होता था बेटा? कॉस एक्स होता था।
Cos x.
तो कॉस एक्स का इंटीग्रेशन यहाँ पे क्या हो जाएगा? Equal to sine x plus c, ठीक है।
Sin x.
Second d by d x of cos of x क्या होता था बेटा? Minus sine x. Clear?
Yes sir.
तो माइनस साइन एक्स का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा? कॉस ऑफ़
सर ये साथ में dx लिखना कंपलसरी है?
और बिल्कुल वही तो इंजेक्शन है बेटा, वही तो ऑपरेटर है, उसी से तो पता चल रहा है कि एक्स के रिस्पेक्ट में ऑपरेट हो रहा है। क्लियर?
सर मान लीजिए यहाँ कॉस वाई होता और डी एक्स लिखा होता।
तो डी वाई होता वहाँ। नहीं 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 नहीं, जब आपका मरीज एक्स का है तो आपको इंजेक्शन भी एक्स का लेना पड़ेगा,
Yes sir.
ठीक है। फंक्शन जब एक्स का है तो उसको डिफ्रेंशिएट करने वाला वेरिएबल भी किसका होगा?
Yes
एक्स का। ओके, हाँ, तो देखा आपने यहाँ पे कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन माइनस साइन एक्स, तो माइनस साइन एक्स का integration cos x plus c, आ, या आप इसको लिख सकते हैं यदि आप माइनस साइन उधर भेज देंगे, sine x d x equal to minus cos x plus c.
yes sir. Yes
समझ में आया?
yes sir.
Minus sign इधर का उधर जा सकता है, कोई बुराई नहीं है उसमें। ओके,
Yes sir.
Clear कि not clear?
Yes sir.
Okay, अब देखिए d by d x of जो टेन एक्स है बेटा, टेन एक्स, तो देखिए बच्चों d by d x of tan x जो होता है ये क्या होता है हमारे पास में, ये होता है सेक स्क्वायर एक्स। तो इसका इंटीग्रेशन कर दीजिए यहाँ पे वापस, तो सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, tan x plus c. Clear बेटा?
Yes sir.
Next d by d x of sec x जो होता है हमारे पास वो होता है सेक एक्स टेन एक्स। तो यदि हम सेक एक्स टेन एक्स का इंटीग्रेशन कर देंगे तो हमारे पास बन जाएगा क्या, डी एक्स लगाना पड़ेगा यहाँ पे, हमारे पास बन जाएगा sec of x plus c. तो इस तरीके से ये हमारे पास काफ़ी सारे फंक्शन हैं और इन फंक्शन का डिफरेंट डिफरेंट इंटीग्रेशन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है,
Sir एक सेकेंड।
ठीक है। और भी बाकी फंक्शन है, जैसे एग्जांपल के लिए साइन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन आपने सीखा है। साइन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन होता है one upon under root one minus x square. तो यदि आप one upon under root one minus x square का इंटीग्रेशन करेंगे तो आपके पास आंसर में आएगा sine inverse x plus c. Clear?
Yes sir.
ये आपका इंटीग्रेशन आ जाएगा। एनी प्रॉब्लम बेटा?
नो सर, मतलब सर ये टोटली डिफरेंशिएशन पे डिपेंड कर रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल टोटली डिफरेंशिएशन पे डिपेंड करता है। जैसे कि आपने डिफरेंशिएशन में देखा है कि टेन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन जो होता है, the differentiation of tan inverse x equals to one upon one plus x square. That's why one upon one plus x square का इंटीग्रेशन जो होगा that is equals to tan inverse x. मैंने पहली लाइन में ही कहा it is the reverse process of differentiation.
रिवर्स प्रोसेस हो।
तो सर इसमें डिफरेंशिएशन का भी बहुत यूज होगा।
हाँ डिफ्रेंशिएशन के बहुत यूज़ होंगे यहाँ पे। चलिए आइए, तो यह हमारा पहला फॉर्मेट था। तो पहले फॉर्मेट के क्वेश्चंस कुछ इस तरीके से हम सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके पहली एक्सरसाइज में आपको बहुत सारे क्वेश्चन आपको दिए गए हैं, आपको ऐसे ही करना है सिंपल फॉर्मेट से। देखते हैं कुछ क्वेश्चन। जैसे एग्जांपल के लिए देखिए, ये क्वेश्चन दिया गया है आपके पास में, x square into one bracket के अंदर one minus one by x square. इसको हम सॉल्व करते हैं तो ये सिंपल फॉर्मूले से होगा, एक्स स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर one minus one upon x square. तो मैं क्वेश्चन लिख रहा हूँ यहाँ पे, क्वेश्चन है हमारे पास में एक्स स्क्वायर, इंटीग्रेट करना है हमको एक्स स्क्वायर और ब्रैकेट में one minus one upon x square का इंटीग्रेशन। चलिए तो कैसे हो जाएगा, सबसे पहले एक्स स्क्वायर का मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, और एक्स स्क्वायर का मल्टीप्लाई करेंगे minus one upon x square में तो कितना बनेगा ये माइनस वन और डी एक्स। अलग अलग कर दीजिए, दो फंक्शन यहाँ पे, एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन माइनस वन का इंटीग्रेशन। क्लियर बेटा? ये कितना हो जाएगा, आपने फॉर्मूला पढ़ा है x की power n plus one upon n plus one, तो ये बन जाएगा x cube by three minus केवल क्या बच गया बेटा अंदर, डी एक्स बच गया, और डी एक्स का इंटीग्रेशन आप याद कर सकते हैं x होता है, ठीक है ना, डी एक्स का इंटीग्रेशन x होता है।
X cube by three x आ जाएगा।
कैसे, एक तरीका और है, आप यहाँ पे वन है तो वन को लिख सकते हैं आप x की पावर जीरो, क्योंकि कि वन में x की पावर जीरो को वन बोलेंगे।
तो
अब कर दीजिए इंटीग्रेशन जीरो पावर लेके, तो एक्स क्यूब बाई थ्री तो सही सलामत है, माइनस एक्स की पावर एन प्लस वन मतलब जीरो प्लस वन और नीचे भी जीरो प्लस वन और प्लस सी लगा दीजिए, तो आंसर आ गया आपके पास में x cube by three minus x की पावर वन अपॉन वन मतलब एक्स बाई वन अर्थात एक्स ही बनेगा और प्लस का सी। तो ये आपके पास में आ चुका है डिफरेंशिएशन एक्स स्क्वायर ब्रैकेट में वन माइनस एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव आपके पास आ चुका है। क्लियर बेटा?
सर इन इंटी इंटीग्रेशन को भी डिफरेंशिएशन जैसे प्लस और माइनस में ऐसे डिवाइड कर देते हैं।
ये जैसे क्वेश्चन, हाँ नहीं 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 नहीं, अच्छा प्लस और माइनस में डिवाइड, उसको डिवाइड करिए, उसको डिस्ट्रीब्यूट बोलिए, है ना।
हाँ सॉरी मतलब डिस्ट्रीब्यूट।
हाँ प्लस होगा तो प्लस, माइनस होगा तो माइनस, और कोफिशिएंट बाहर आ जाता है। ये देखिए जैसे ए एक्स स्क्वायर में ए बाहर आ गया, बी बाहर आ गया, है ना,
सर अगर अप, अपॉन में लिखी है चीजें तो
तो भी बाहर आ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ अपॉन में फंक्शन,
नहीं मतलब जैसे फॉर्मूला होता था ना उसके लिए u into we और you upon we वही वाला लग जाएगा।
हाँ नहीं नहीं वहाँ यहाँ पे नहीं लगेगा ऐसा, वहाँ पे लगता था, यहाँ पे अपॉन में और इनटू के लिए यहाँ अलग अलग फॉर्मूले हैं, वैसे नहीं जैसे थे, ठीक है।
Yes sir.
तो उनको हम अलग अलग फॉर्मेट में समझेंगे। अब जैसे ये क्वेश्चन है, बिल्कुल सिंपल फॉर्मेट से होना है, फ़र्स्ट वाले मेथड से। क्लियर कि नॉट क्लियर?
Yes sir.
चलिए, तो फॉर्मेट वन करने के बाद अब हम कर रहे हैं फॉर्मेट नंबर टू। ठीक है, format number two. Format number two बहुत अच्छा है समझने के लिए। देखिए कैसे करेंगे। देखिए, अगर आपके पास कोई इंटीग्रेशन करना है आपको, सबसे पहले कोई भी क्वेश्चन इंटीग्रेशन का आता है उसको आई के इक्वल मान लीजिए। And you have given the question I is equal to f of a x plus b का differentiation d x. A x plus b ये फ़ंक्शन है आपके पास में। तो आप क्या देख रहे हैं, अभी तक आपके पास सीधा सीधा फ़ंक्शन एफ़ एक्स था, मतलब जो क्वेश्चन आपके पास था वो सीधे सीधे साइन एक्स था। जो क्वेश्चन था आपके पास सीधे सीधे वो लॉग एक्स था, मतलब सीधे सीधे एक्स पे डिपेंड कर रहा था। अब किस पे डिपेंड करेगा? एक्स के मल्टीप्लायर पे। मतलब जो क्वेश्चन आएगा आपके पास में वो इस तरीके से आएगा, log of two x plus three या sine of two x plus three, इस तरीके का फ़ंक्शन आपके पास में आएगा। तो आपके पास में function sine of two x plus three है, मतलब अब सबसे ज़रूरी चीज़ जो है बेटा आप देखिए यहाँ पे x की पावर वन होनी चाहिए। अगर आपके पास x की पावर वन है तो ये वाला फॉर्मेट मेरा आपका सपोर्ट करेगा। बोलिए क्लियर कि नॉट क्लियर? तो देखिए यही रूल लगेगा, काश वाला, काश तुम साइन एक्स होते, काश तुम ई की पावर एक्स होते। तो मतलब जो आपको टेंशन दे रहा है उसको आपको टी मान लेना है। तो ये देखिए आपने इसको क्या कर लिया, टी। तो लिखेंगे let a x plus b equal to t. अब क्योंकि आप एक्स फ़ंक्शन को टी से रिप्लेस करने जा रहे हैं तो डी एक्स को भी आपको रिप्लेस करना चाहिए। किससे? डी टी से। क्योंकि आप नया फ़ंक्शन टी में ला रहे हैं तो नया ऑपरेटर आपको टी का लाना है। अब यहाँ पे एक समझदारी आपको दिखानी है, क्या करना है आपको, dt लाने के लिए इसको आप डिफरेंशिएट कर देंगे x के रिस्पेक्ट में, तो ये बन जाएगा dt by D x.
D T dot D X by D T.
अब जैसे ही आप dt by D x करेंगे तो ये डिफरेंशिएट हो जाएगा। तो a constant है, x का डिफरेंशिएशन वन और b का कितना हो गया ज़ीरो। तो a is equals to d t by d x. और यहाँ से आप dx की वैल्यू निकालिए, किसकी वैल्यू? dx की, क्योंकि आपको हटाना dx को है। तो dx इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, dt by ए। अब अपने क्वेश्चन में आइए, तो जहाँ पे आपके पास क्वेश्चन था देखिए वो क्या था, तो f a x plus b को आपने t ले लिया और dx को आपने क्या बना लिया है, dt by a, d t upon a. तो वन बाई ए जो x का कोफिशिएंट था वो डिवीजन में जाएगा। डिफरेंशिएशन में कहाँ जाता था? मल्टीप्लाई में। इंटीग्रेशन में कहाँ जाएगा? डिवीजन में। डिवीजन में चला गया और अंदर क्या बच गया, एफ टी डी टी, और प्लस सी लगा दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा दौड़ करके। क्लियर है?
क्लियर है बेटा?
सर एक और वो बता दीजिए।
एक क्वेश्चन कर देते हैं इसको, एक क्वेश्चन कर देते हैं इसका। चलिए देखिए, हमारे पास इंटीग्रेशन
मतलब सर वहाँ पे डॉट में dt फिर उसके डॉट में dx by dt आना चाहिए था ना?
बाई ए, नहीं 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 नहीं, वो वहाँ होता था बेटा, वो जब चेन रूल में डिफरेंशिएट करते थे। अब आप डिफरेंशिएट नहीं कर रहे हो, इंटीग्रेट कर रहे हो, तो आपका काम केवल dx को हटाना है, वहाँ पे आपका काम खत्म, ठीक है।
Yes sir.
चलिए देखिए क्वेश्चन देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। जैसे आपके पास मान लीजिए कोई इंटीग्रेशन है I is equals to sine of two x plus three का इंटीग्रेशन dx आपको करना है, तो आप क्या करेंगे यहाँ पे, आप टू एक्स प्लस थ्री को टी ले लीजिए, क्योंकि x की पावर वन है इस पूरे फंक्शन में। तो यहाँ पे करता हूँ let t is equals to two x plus three, और अब आपको dx हटाना है तो डिफरेंशिएट कर दीजिए x के रिस्पेक्ट में, d t by d x equals to d by d x of two x plus three. बोलो बच्चों ये होगा कि नहीं होगा?
Yes sir.
तो d t by d x equal to two x का डिफरेंशिएशन, टू कोफिशिएंट है बाहर आ जाएगा, और x का हो जाएगा वन और थ्री हो जाएगा जीरो, यानी कि d t by d x equals to two बच गया। बचा कि नहीं बना?
Yes sir.
तो डी एक्स को ऊपर ले जाइए और टू को नीचे ले आइए, तो डी एक्स की वैल्यू क्या निकल गई, डी टी बाई टू। अब यहाँ पे आप रिप्लेस कर दीजिए डी एक्स को, तो integration I is equals to sine two x plus three आपने क्या ले लिया है, टी ले लिया है, और डी एक्स को क्या ले लिया हमने, d t by two. One upon two बाहर आ गया, इंटीग्रेशन के अंदर क्या हो गया, sine t d t, integration के अंदर साइन टी डी टी। अब आपको पता है कि साइन टी का इंटीग्रेशन कितना होता है, माइनस कॉस टी। बोलिए बेटा, पता है कि नहीं पता?
Yes sir.
हाँ, क्योंकि साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कॉस एक्स होता है और कॉस एक्स का अभी कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन माइनस साइन एक्स होता है, तो साइन एक्स का डिफरेंशिएशन माइनस कॉस एक्स होगा। मैंने ऊपर लिखाया भी है, ये देखिए यहाँ पे देखेंगे आप, कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन माइनस साइन एक्स होता है, तो माइनस साइन एक्स का कितना होगा, कॉस एक्स, तो माइनस साइन यहाँ चला जाएगा तो साइन एक्स का कितना हो जाएगा, माइनस कॉस एक्स।
Yes sir.
तो यहाँ पे साइन टी है तो साइन टी का कितना हो जाएगा, माइनस कॉस टी, तो one upon two minus cos का टी और प्लस का सी।
Minus cos t.
क्लियर?
Yes sir. Sir मतलब डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन में अलग अलग करना है।
तो हाँ, अलग अलग करना है, और माइनस वन बाई टू बाहर हो जाएगा, कॉस टी की वैल्यू पुट कर दीजिए, तो टी की वैल्यू हमने क्या ली थी, टू एक्स प्लस थ्री इस क्वेश्चन में, जो टी हमने लिया था वो वापस आ चुका है प्लस सी। बस यही आंसर बनेगा इस तरीके से। तो ये हमारे दो फॉर्मेट, एक टी वाले।
और एक बगैर टी वाले। हमको जो हमारी शुरू की एक्सरसाइज करनी है बच्चों, वो इसी तरीके से करनी है। जो हमारी फ़र्स्ट एक्सरसाइज है विद एग्जाम्पल 7.1, ये पूरी इसी पर बेस्ड है। इसमें देखिए टू एक्स है, टी ले लीजिए, यहाँ पे थ्री एक्स है, टी ले लीजिए, ई की पावर टू एक्स है, टू एक्स को टी ले लीजिए, यहाँ पे देखिए ए एक्स प्लस बी है, अंदर वाले को टी ले लीजिए, ठीक है ना, सबसे बेस्ट तरीका। फिर यहाँ पे देखिए टू एक्स है, इसको टी ले लीजिए, फिर थ्री एक्स को टी ले लीजिए, अलग अलग डिफ्रेंशिएशन कर दीजिए। तो फर्स्ट एक्सरसाइज में हमारे फॉर्मेट वन और फॉर्मेट टू का इस्तेमाल हुआ है, ठीक है ना। फर्स्ट एक्सरसाइज में हमारे फॉर्मेट नंबर वन और फॉर्मेट नंबर टू का इस्तेमाल हुआ है। इस तरीके से हमारे पास यहाँ पे टोटल ट्वेंटी टू क्वेश्चंस हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं।